उतई साप्ताहिक बाजार के फुटकर व्यापारियों ने नगर पंचायत उतई के अध्यक्ष को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में साप्ताहिक बाजार के वाहन स्टैंड से लगातार मालवाहकों के चोरी होने की घटनाओं पर आक्रोश जताया गया।
उतई साप्ताहिक बाजार में दुकानदारी करने आए फुटकर व्यापारियों के माल वाहकों के चोरी होने की घटनाएँ लगातार सामने आ रही हैं। बीते शुक्रवार को ऐसे ही एक फुटकर व्यापारी का माल वाहक साप्ताहिक बाजार से चोरी हो गया, जबकि नगर पंचायत उतई द्वारा वाहन स्टैंड की बाकायदा वहाँ व्यवस्था की गई है। बावजूद इसके वाहन स्टैंड से मालवाहक चोरी हो रहे हैं। मालवाहक चोरी होने की report सभी फुटकर व्यापारियों द्वारा थाना उतई में दर्ज कराई गई। इसके पश्चात सोमवार को साप्ताहिक बाजार के फुटकर व्यापारियों द्वारा उतई नगर पंचायत के अध्यक्ष से मुलाकात कर उन्हें ज्ञापन सौंपा गया और तमाम तथ्यों से अवगत कराया गया, जिस पर उचित कार्रवाई किए जाने का आश्वासन अध्यक्ष द्वारा फुटकर व्यापारियों को दिया गया। ज्ञापन की जानकारी आकाश गंगा फुटकर व्यापारी संघ के पदाधिकारी प्रमोद शाह ने दी।
सर, हम लोग गए थे नगर पंचायत के उतई के अंतर्गत शुक्रवार को एक बाज़ार लगता है, साप्ताहिक बाज़ार, पिछले 40-50 सालों से लग रहा है। वहाँ पे दो तीन सालों में गाड़ी चोरी की इतनी ज़्यादा संख्या बढ़ गई है, कम से कम दस गाड़ियाँ चोरी हो गई, वो भी टेंपो जिस पे गरीब लोग अपना सब्जी लेके जाते हैं। उसी क्रमांक में एक तारीख को एक चंदन कुमार साहब हमारे टमाटर बेचते हैं, वो ले गए थे अपनी गाड़ी, पार्किंग शुल्क भी दिया गया, पार्किंग का व्यवस्था भी है, सब चीज़ होने के बावजूद उनकी गाड़ी उस दिन चोरी हो गई। हम लोग उतई थाना गए, एफआईआर नहीं हो रहा था, फिर भी वो लोग ज़बरदस्ती करने पे एफ एफआईआर किए। नगर पंचायत में गए तो उन लोगों का रवैया देख करके उतई नगर पंचायत पल्ला झाड़ रही है। नगर अध्यक्ष जो थे, नगर पंचायत के अध्यक्ष, उनसे बात हुआ तो वो सोमवार के लिए आश्वासन दिए हैं और वहाँ का सीएमओ साहब जो हैं वो भी आश्वासन दिए हैं कि हम इसकी जांच कर रहे हैं और जो दायित्व होगा वो पूरा किया जाएगा। हम लोग भी चाहते हैं कि इस गरीब का टेंपू का पैसा नगर पंचायत उतई भर पाया करे, क्योंकि नगर पंचायत उतई का जिम्मेदारी बनता है कि जब पार्किंग ले रहा है तो वहाँ पे चोरी हुई वाहनों का वहन करे।
बहरहाल माल वाहकों के चोरी होने से साप्ताहिक बाजार के व्यापारियों में आक्रोश है। चोरी की घटनाएँ लगातार बढ़ते जा रही हैं। देखना होगा उतई पुलिस द्वारा आरोपी की गिरफ्तारी कब तक की जाती है। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।